हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक tharu janjati के बारे में। हर बार एक क्वेश्चन आपके पेपर में tharu janjati से आता रहता है और आपको हर पेपर में मिलेगा। हर पेपर में एक क्वेश्चन आपको हमेशा मिलेगा और कई बार पूछा भी जाता है आपसे पेपर में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या है tharu janjati के बारे में। और tharu janjati के बारे में सारी की सारी चीज़ें हम लोग क्या करेंगे, पढ़ के ख़त्म करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्या है tharu janjati? तो tharu janjati के लोग प्रदेश के तराई क्षेत्र के, अब देखिए तराई क्षेत्र में निवास करते हैं। पिछली बार ये क्वेश्चन टेट में आया था कि tharu janjati के लोग कहाँ पे निवास करते हैं, तो उसका मेनली आंसर हो जाएगा उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। ठीक है, लेकिन मेनली कभी-कभी पेपर में आता है किस क्षेत्र में, तो ये तराई क्षेत्र में। अब देखिए जिले कौन-कौन से हैं, तो उत्तर प्रदेश के जो उत्तरी भाग में निवास करते हैं, यानी कि जो जिले नेपाल से सटे हुए हैं, वहाँ पे मैक्सिमम थारू जनजातियाँ आपकी रहती हैं, जैसे कि महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच और लखीमपुर खीरी। और लखीमपुर खीरी को आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला ये है। ठीक है, तो आप समझ गए कि किस भाग में निवास करते हैं, उत्तरी भाग में, यानी कि उत्तर प्रदेश के सबसे ऊपरी भाग में निवास करते हैं, नेपाल से सटे हुए जिलों में। तो आते हैं यहाँ पे इनके बारे में कुछ और जानते हैं। ये किरात वंश के हैं तथा कई उपजातियों में विभाजित हैं। अगर आपसे ये पूछ ले कि जो tharu janjati हैं वो किस वंश से संबंधित हो, तो ये किरात वंश से संबंधित हैं। अब देखिए थारू नाम की उत्पत्ति के विषय में कुछ विद्वानों का कहना है कि ये लोग राजपूताना के थार मरुस्थल से आकर यहाँ के बसे हुए हैं। तो देखिए जैसे कि क्या होता है कि बहुत सारे जो इतिहासकार होते हैं, विद्वान होते हैं, या जो इनके बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं, तो उन्होंने क्या बताया कि ये राजपूताना के थार मरुस्थल से आके यहाँ बसे हुए हैं, यानी कि ये लोग कहाँ के हैं। अब थार मरुस्थल आपको पता है कहाँ पे है, ये भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है और ये रा-, राजस्थान में है। तो वहाँ पे जो मरुस्थल में लोग रहते थे राजपूताना के लोग, वो लोग यहाँ पे आके बसे हुए और इन्हीं को हम लोग क्या कहने लगे, थारू कहलाने लगे। ठीक है, तो अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि ये लोग कहाँ से आए हुए हैं, तो ये आए हुए हैं थार मरुस्थल से रहने वाले लोग कहाँ पे आए हुए हैं, यहाँ पे तराई क्षेत्रों में रहते हैं और उन्हीं को हम क्या कहते हैं, आपके tharu janjati. अब चलिए इनके बारे में जो विशेषताएं हैं वो पढ़ते हैं धीरे धीरे हम। पहला विशेषता क्या है, थारू लोग कद में छोटे, चौड़ी मुखाकृति और पीले रंग के होते हैं। पुरुषों में स्त्रियां कहीं अधिक आकर्षक और सुंदर होती हैं। तो देखिए पुरुष का जो कद होता है वो छोटा होता है, यानी कि वो नाटे होते हैं, और उनकी जो मुख होती है वो चौड़ी होती है, और इनका जो रंग होता है शरीर का वो हल्का पीले रंग का होता है। उसके बाद पुरुषों से स्त्रियां कहीं अधिक आकर्षक और सुंदर होती हैं। तो चलिए अगले वीडियो पे आ जाते हैं, अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। इनका मुख्य भोजन चावल है। तो देखिए अभी आपसे ये क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता है कि tharu janjati जो है उनका मुख्य भोजन क्या है? तो उनका मुख्य भोजन जो है वो है चावल। क्या है? चावल। उसके बाद देखिए, ये सुअर और मुर्गी पालते हैं तथा मांस और मदिरा का खूब प्रयोग करते हैं। यानी कि ये लोग सुअर और मुर्गी भी पालते हैं लेकिन और मांस भी खाते हैं, और मदिरा का मतलब होता है ये लोग शराब भी बहुत पीते हैं। उसके बाद आते हैं हम अगले पॉइंट पे। tharu janjati में संयुक्त परिवार की प्रथा है, यानी कि जो परिवार है वो संयुक्त रहता है, यानी कि दादा दादी पापा मम्मी सभी लोग रहते हैं, उसे हम कहते हैं संयुक्त परिवार। अब देखिए अगले पॉइंट पे आते हैं। थारुओं में विवाह के लिए वर पक्ष को कन्या पक्ष के यहाँ जाना पड़ता है, यानी कि थारुओं में जब विवाह होता है तो वर पक्ष को, ठीक है, कन्या पक्ष के यहाँ जाना होता है, जैसा कि हिंदू धर्म में भी होता है। विवाह बिना दहेज के बिचौलियों के माध्यम से तय होता है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जो विवाह होता है उसमें दहेज नहीं चलता है। अब देखिए विवाह तय हो जाता है तो उसे पक्की पोढ़ी कहा जाता है। तो जब विवाह तय हो जाता है इन लोगों का, तो विवाह तय होने को हम लोग क्या कहते हैं? पक्की पोढ़ी। हिंदू धर्म में क्या कहते हैं कि रिश्ता पक्का हो गया, तो यहाँ पे क्या कहते हैं? पक्की पोढ़ी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। चलिए अब अगले पॉइंट पे आते हैं। अब आते हैं हम यहाँ पे, तो हमने क्या पढ़ा कि जब विवाह तय हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? पक्की पोढ़ी। फिर देखिए विवाह का खर्च दोनों पक्ष मिलकर उठाते हैं। तो विवाह का खर्च दोनों पक्ष यानी कि वर पक्ष और महिला पक्ष, कन्या पक्ष, दोनों लोग मिलके उठाते हैं। अगला पॉइंट है, इनमें विवाह रस्म का संपादन भर्रा पुरोहित द्वारा कराया जाता है। विवाह के अवसर पर मांसाहारी भोजन का विशेष प्रचलन है। अब देखिए जो जैसे हमारे यहाँ पे जो विवाह कराते हैं उन्हें पंडित जी कहते हैं, तो यहाँ पे जो विवाह रस्म करवाता है उसे हम भर्रा या पुरोहित कहते हैं। और यहाँ पे जो विवाह है वहाँ पे मांसाहारी भोजन, ठीक है, का विशेष प्रचलन है, यानी कि अगर शादी होती है तो वहाँ पे आपको मांसाहारी खाना मिलेगा। अगले पे आते हैं, अगला पॉइंट, विधवा विवाह की भी प्रथा है। अगर कोई स्त्री विधवा हो जाती है यानी कि उसका पति मर जाता है तो वहाँ पे विधवा विवाह की भी प्रथा है। इस प्रकार के विवाह में भोज दिया जाता है जिसको लटभरवा भोज कहते हैं। तो अगर पूछा जाए कि लटभरवा भोज किस जनजाति के लोग करते हैं या किस जनजाति के लोग से संबंधित है, तो ये है tharu janjati से संबंधित। अगले पॉइंट पे आते हैं, ये लोग हिंदू धर्म को मानते हैं। इनके अनेक देवी देवता होते हैं। ये भूत प्रेत और जादू टोना इत्यादि में विश्वास रखते हैं। यानी कि इनका जो जिस तरीके से हिंदू धर्म है, हिंदू, तो ये लोग हिंदू धर्म को भी मानते हैं और साथ ही साथ इनके भी अलग ही देवी देवता हैं जिस तरीके से सभी लोगों के होते हैं, और भूत प्रेत और जादू टोना इत्यादि में ये लोग विश्वास रखते हैं। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं। ये लोग हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। ये हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं। कौन? tharu janjati के लोग। अब देखिए <clears throat> आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, अभी वो अगले पॉइंट में आएगा तो बताता हूँ।
अगला है पॉइंट, बजहर नामक त्यौहार ज्येष्ठ अथवा बैसाख के दिनों में होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बजहर नामक त्यौहार कौन मनाता है, tharu janjati, और कब मनाते हैं, ज्येष्ठ अथवा बैसाख के दिनों में। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, ये बार बार पेपर में पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा त्यौहार है हिंदुओं का जिसे थारू लोग शोक के रूप में मनाते हैं। ये इसलिए मना, तो वो कौन सा है पहले तो ये जानिए, क्योंकि शोक के रूप में जो मनाते हैं त्यौहार वो है दीपावली, दीपावली, ठीक है। इस दिन वे अपने पूर्वजों को भेंट आदि प्रदान करते हैं जिसे रोटी कहा जाता है, ठीक है। तो जो पूर्वज मर जाते हैं तो उनको कुछ भेंट प्रदान करते हैं जिसे हम कहते हैं रोटी, ठीक है। और हिंदू धर्म में जब कोई मर जाता है तो जब उसकी तेरहवीं या सोलहवीं होती है तो उसको भी हम रोटी कहते हैं या ब्रह्मभोज का नाम दिया जाता है। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं, इनकी अर्थव्यवस्था कैसी है? तो इनकी अर्थव्यवस्था जो है वो कैसी है, कृषि प्रधान है। और ये लोग कौन सी खेती करते हैं? मुख्यतः धान की खेती करते हैं। अगले पॉइंट पे आते हैं कि इनके मुख्य व्यवसाय क्या-क्या हैं। तो पशुपालन, लकड़ी ढुलाई, लकड़ी कटाई, शिकार, वन्य भूमियों से लकड़ी, जड़ी बूटी, फल फूल एकत्र करना आदि हैं। अब नीचे आता है एक अगला पॉइंट, लखीमपुर जनपद में। तो लखीमपुर खीरी के बारे में हम जानते हैं। लखीमपुर जनपद में एक महाविद्यालय tharu janjati के लड़के लड़कियों को शिक्षा प्रदान करने हेतु स्थापित किया गया। तो आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि tharu janjati के लिए महाविद्यालय किस जनपद में बनाया गया है या किस जिले में बनाया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा लखीमपुर खीरी। अब देखिए, जहाँ पे बड़ी संख्या में शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और उच्च सरकारी पदों पे भी कार्यरत हैं। अब यहाँ पे महाविद्यालय में tharu janjati के लोग पढ़ रहे हैं और सरकारी पदों पे कार्य भी कर रहे हैं। तो दोस्त ये हो गया आपका tharu janjati के बारे में, और अभी दो तीन जनजातियाँ और हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो आगे भी शेयर करिए। एंड फाइनली वीडियो देख लें। Thanks for watching Sudhir tutorial.